नमस्ते सभी को मेरा प्यार बरा नमस्कार चलिए आज की क्लास में देखेंगे सुजान बगत कहाने का अंतिम भाग भाग पांच कहाने का क्लाइमेक्स प्रिय विज्ञारतियों आप अपने किताब में भाग पांच इसको हाथ में रखकर समझ कर अगर आप ये वीडियो देखेंगे एनी वीडियो लेक्चर क्लास तो बहुत ही अच्छी तरह से आप इस क्लास को समझ सकते हैं प्रेम चंच की कहानी सुजान भगत कहानी के मुख्य पात्र सुजान एक किसान है बुला की सुजान की पत्नी है भोला सुजान का बड़ा बेटा शंकर सुजान का छोटा बेटा और भिकारी इसमें शुजान बगत इस कहानी में ये बताया गया है इंसान ये चाहें तो अपने कठिन परिश्रम यानी हाड वग द्वारा अपनी खोई हुई इज़त, मान, समान राप्त कर सकता है असंभव को संभव अपने हाड वग से कर सकता है कहानी अब तक एक दिन एक विकारी द्वार पर आकर चिलाता है सुजान भगत देखता है कि कोई भी उसे विक्षा नहीं दे रहा है तो वह अंदर जाकर एक कटोरी में विक्षा लेकर आता है या एक टोकरी भर विक्षा अनाज लेकर आता है और विकारी को विक्षा देने के लिए निकल पड़ता है बोला वहाँ पर आकर कहता है आप इस अनाज को किसी भी कीमत को नहीं दे सकते सुजान के हातों से अनाज छीन लिया जाता है इस घटना ने सुजान के मन को पूरी तरह से जंग्चोर कर रख दिया सुजान पूरी तरह से ढूट चुका था आज इसने ये निरने लिया कि वह किसी भी कीमत पर अपनी खोई हुई प्रतिष्टा मान समान फिर से प्राप्त करके ही रहेगा अपने घर में होई हुई इज़त प्रतिष्टा प्राप्त करना ही है आज इसने निरने लिया कि वह पहले की तरह खेतों में काम करना शुरू करेगा कभी वह बैठता नहीं था उसके शरीर से पसीना टपकता था उसके चेहरे पर थोड़े से भी ठकावट नहीं थी उसने दिन रात एक करके खेतों में परिश्रम करना शुरू कर दिया उसके खेतों में जाना देखकर सुचान भगत की इस नवीन उत्साह पर गाव के टिकाए हुई लोग निंदा करने लगे लोग कहने लगे छुट गई भगती इतने दिनों से तो भगत बना हुआ था अब भगती छोड़ दी और क्या करने लगा फिर खेतों में किसान के रुप में कान करने लगा सारे गाव के लोग उस की टिका करते निंदा करते उसे क्रिटिसाइज करते उसे देखकर हसने लगे सुचान ने किसी की बातों को अपने मन पर नहीं लिया लोग कहने लगे निकल गई भगती बना हुआ था माया में फसा हुआ है लोग उसको कही कही तरह से क्या करने लगे नाम रखने लगे क्रिटिसाइज करने लगे मगर भगच्ची के द्वारा अब भगच्ची के द्वारा अब फिर सादू संत आसन जमाए देखे जाते उनके घर सादू संत आते फिर भी उनको क्या किया जाता था सादोसंत आते, कानोनगो आते, मिनिस्टर्स आते सबी के घर में उनकी पहले जैसे क्या कोँने लगी? सेवा होने लगी उनका आदर सम्मान होने लगा उनको खाना, पीना, रहना आदी की व्यवस्ता कर सुजान उनकी सेवा करने लगा जो गरीब लोग है धार्मीक उरुति यानि उसने किसान होने पर अपनी धार्मीक उरुति यो जो भकती का जो दान्धर्म का जो काम है उसने नहीं छोड़ा धगभक्ति के मार्ग पर चलते चलते उसने खेतों में भी कड़ी परिश्रम करना शुरू कर दिया उसका नतीजा सुजान हर रोज खेतों में जाता कड़ी परिश्रम करता उसका नतीजा उसकी खेती ने सोना उगल दिया खेतों में सोना उगलना उसकी कड़ी महनत से सारे गाउं के लोग देखते रहे गाउं में सबी किसानों से पहले सुजान खेतों में पहुंचता दिन रात कड़ी महनत करता उसका नतीजा उसकी खेतों में सोना उगल दिया यानि सोने जैसी फसल पिक कर खड़ी हुई अनाज इतना अच्छा आ गया सारे गाउं के लोग सुजान की खेत को देखने लगे बखारी में अनाज रखने की जगह नहीं मिलती जिस खेत में पांच मन मुश्किल से होता छोटा सा खेत था लेकिन उस खेत में पांच मन यानि उस खेत की जो कैपैसिटी थी पांच मन एक मन यानि 40 केजी लगबग यह पुराने गाउं का मेजर्मेंट का शब्द है मन यानि approximately 40 केजीज आज के जमाने का अगर हम मेजर्मेंट पकड़े तो 40 केजिस यानि पूरे उस खेट के टुकड़े में उसके भाग में लगबग 5 मन मुश्किल से होता था एक मन यानि 40 केजी हिसाब लगा ये 5 मन यानि कितना 200 केजिस का कैपैसिटी वाला उसका खेट था लेकिन सुजान के कठीन परिश्रम उसके मेहनत से उसके छोटे से खेट में अबकी यानि इस बार 10 मन की उपज हुई 10 मन यानि डबल डबल अनाज खेटों में आया लगबग 400 केजी का अनाज उसके खेटों में उपज हुई थी यानि उगा हुआ था खेटों में इतना अनाज देख कर सुजान खुश हो गया क्यूंकि सुजान के मेहनत का उसे फल मिला चैत का महिना था चैत्रमास इसी महने में जब अनाज उकर आता है तो ये किसानों के लिए एक तरसे पर्व होता है उत्सव खलियान में सत्युग का राज था जगजगँ अनाज के धेर लगे हुए थे यही समय है जब कुशकों को भी थोड़ी देर के लिए अपना जीवन सफल मालूम होता है चारों गोर खेतों में अनाज अनाज देखकर गाउं में एक तरसे हर्श उल्लास और उत्सव का वातावरण था सारे किसान खुश थे खेतों में चारों और फसल को देखकर सारे गाउं के लोग खुश थे उसी तरह सुजान बगद के खेतों में भी अनाज की राशी राशी पड़ी थी सुजान बगद टोकरे में अनाज भर भर कर देते थे और दोनों लड़के टोकरे लेकर घर में अनाज रखाते थे तो सुजान के दोनों बेटे भोला और शंकर और बुला की देखते रहे गए कि सुजान नी दिखा दिया कि कटिन परिश्रम द्वारा उसने अपने घर का अधिकार प्राप्त किया सुजान के दोनों बेटे और पत्नी अनाज का धेर देकर आश्चर ये चकित रहे गए सुजान भगर टोकरे में अनाज भर भर कर देता और दोनों लड़के बोला और शंकर टोकरे लेकर अनाज घर पर जाकर रखा थे कितने ही भाट और भिक्षुक घेरे हुए थे उनके खेतों के पास अनेक भिक्षुक भाटे में सादू संत वहाँ पर आकर खड़े हुए थे सुजान के यहाँ भिक्षा मांगने के लिए क्योंकि गाव में सभी को बताता सुजान भगर एक ऐसा विक्षी है जिसके घर पर कोई भी जाए वह खाली हाथ नहीं चाता सुजान के आट महने के लगातार परिश्रम के बाद खेतों में अनाज आया हुआ था सुजान ने सरसा देखा सरसा देखना अचानक देखा वही भिक्षुक जो आट मेंने पहले उनके घर आया था और वह उसे अनाज नहीं दे पाया था उसने उस बिक्षुक को पहचान लिया और उसको बिक्षुक के पास जाता है और कहता है क्यों बाबा आज कहां कहां चक्कर लगा आए बिक्षुक कहता है अभी तो कहीं नहीं गया भगत जी पहले तुमारे ही पास आया हूँ भगत अच्छा तुम्हारे सामने ये धेर है इसमें से जितना अनाज उठाकर ले जासको ले जाओ भिक्षुक नेक्षुक्द नेत्रों से धेर को देकर कहा जितना अपने हाज से उठाकर दे दोगे उतना ही ले लूँगा भगत नहीं तुमसे जितना सके उठालो भिक्षुक के पास एक चाधर थी उसने कोई दस सेर अनाज उसमें भरा दस सेर एक सेर याने एक केज़ी लगब उसने क्या किया भिक्षुक्द ने अपने कांदेपर की चाधर नीचे जमिन पर फैलाई और उस अनाज के धेर में से उ टेन केजज अनाज उस चादर में भरा उठाने लगा उसने कोई 10 सेर यानि टेन केजज अनाज इसमें भरा और उठाने लगा संखोच के मारे वो हेजिटेट करने लगा भूलाいきます संकर खड़ा है पत्नी खड़ी है इतना अनाज देकर मुझे कुछ कहना दे डर के मारे अधिक बरने का साहसना और भी वह लेना चाता है चादर में लेकिन आसपास सुजान का परिवार के लोगों को देकर वह डर जाता है भगत उसके मन को मन का भाव समझ कर आश्वासंदित वे बुला बस इतना इत एक बच्चा उठा ले जाएगा यानि भगत ने समझ लिया कि ये संकोच कर रहा है वो कहता है भगत भिकारी को इतना ही एक बच्चा दो ले जाएगा तुम और ले लो और ले लो बिख्षुक ने भोला कि और संदिक दनत्रों से देख कर कहा मेरे लिए इतना ही बहुत है भगत नहीं, तुम सुकचाते हो, अभी और भरो, वो बहुता है, डॉन्ट हेजिटेड, और भरो, और भरो, भिक्षुक ने एक पसेरी अनाच और भरा, एक पसेरी, यहने एक थोड़ा सा आधा केजी अनाच फिर उसने डाला होगा, और वो गढ़री बानने लगा, भगत उसकी और क्या देखते हो बाबाजी, मैं जो कहता हूँ, वह करो, तुम से जितना उठाया जा सके उठालो, विक्षुक दर रहा था, कि कहीं उसने अनाच भर लिया, और भूलाने गठ्री न उठाने दी, तो कितनी भद्द हो जाएगी, और विक्षुक को हसने का अवस असर मिल जाएगा, जो सब यही कहेंगे कि विक्षुक कितना लोभी है, यानि लालची है, उसे और अनाच भरने की हिम्मत न पड़ी, विक्षुक समझ लेता है कि अरे मालिक तो कहेगा और लो, और लो, लेकिन मुझे अपने एक लिमिट में रहना चाहिए, तो उसने एक लगबग दस केजी तक अनाच भर लिया, तब सुजान भगत ने चादर लेकर उसमें अनाच भरा और गट्री बान कर बोले, इसे उठा ले जाओ, यानि सुजान खुद विकारी के पास आता है, और उसके चादर में और अनाच भरने लगता है, तो कितना अनाच भरा, बाबा इतना मसे उठना सकेगा, बगत अरे इतना भी नहीं उठ सकेगा, बहुत होगा तो मन भर, भला दोर तो लगाओ, प्यारे विध्यारतियों समझने की बात है, हम एक भिकारी को कितनी भिक्षा देते हैं, हम सब चानते हैं, लेकिन सुजान आज उस भिकारी को एक मन, एक मन यानी लगबख 40 केजी का अनाज उसके चादर में भरता है, और उसकी गाट मारता है उस चादर की, तो वो जो भिकारी है, जब वो गांट उठाने लगता है, गठरी उठाने लगता है, तब उसे उठ नहीं पाती, क्योंकि वो 40 केजी की है, और भिकारी अजमाना उसने ट्राई किया उठाने की कोशिश की भारी थी बहुत वेट भरी गठरी थी चालिस केजी जो था जगह से हिली भी नहीं भोला बोला भगत जी ये मुसे न उठ सकेगी भगत अच्छा बताओ किस गाउं में रहते हो बिक्षुक ने कहा बड़ी दूर है भगत ज अच्छा तो तुमारा गाउं अमूला है कोई बात नहीं तुमसे ये गठरी नहीं उठाती न तो मैं क्या करता हूँ ये गठरी मेरे सिर पर लेकर तुमारे गाउं तक चलूँगा तुमारे घर तक ये चालिस केजी का अनाज तुमारे घर तक पहुँचा कर मैं वापिस च पिछे जाने लगता है तो क्या अब भोला पिताजी को रोकेगा बाप का माल है क्या आप लुटाने पर चले हो विकारी को 40 कीजी तक अनाज देने लगे हो बिल्कुल नहीं क्यूंकि सुजान ने दिखा दिया कि कटिन परिश्रम द्वारा उसने अपने घर का अधिकार प्रा आया कि वह उसकी इज़त करे वरना इनकी खैर नहीं बगत अच्छा आगया आगये चलो मैं पहुचा दूँगा बिकारी 40 कीजी तक भीक लेकर सुजान उसके घर तक बिकारी के पीछे पीछे जाने लगा ये कहकर बगत ने जोर लगा कर गठ्री उठाई और सिर पर रकर ब पौरुष देखकर चकित हो गए उन्हें क्या मालूम था कि भगत पर इस समय कौन सा नशा था आट महने के निरंतर अविरल परिश्रम यानि कंटिनियस हाड़ वर का आज उन्हें फल मिला था आज उन्हें अपना खोया हुआ अधिकार क्या कर लिया था प्राप्त कर लिया कैसे उसी भीकारी को एक समय उसने खाली हाथ पहुँचाया था उस भीकारी को उसने अपना भीक देकर अपने अधिकार को प्राप्त कर लिया था बेटे और पत्नी की बोलती बंद कर दी थी ऐसा एक परिश्रमी किसान था सुजान सुजान ने आज अपना खोया हुआ अधिकार फिर से प्राप्त कर लिया वह अब फिर से घर का मालिक बन गया पिता के कठिन परिश्रम के सामने हाडवर्ब के सामने भोला और शंकर हार गए बोला सिर जुकाय खड़ा था उसे कुछ बोलने का हौसला न हुआ वृद्ध पितान ने उसे परास्त कर दिया था परास्त कर दिया हार हरा दिया था तो इस तरह से हम देखते हैं इस कहानी में सुजान भगत कहानी ग्राम्य जीवन के परिवेश से संबन दित है किसान सुजान के सुजान भगत बनने की बाद गाह में उसकी प्रतिष्टा बढ़ जाती है लेकिन अपने ही घर में उसका अनादर होता है पुत्र और पत्नी द्वारा उपैक्षित भगत अत्यदिक परिश्रम कर ऐसे फसल उगाता है कि बखारी में अनाज रखने की जगह नहीं मिलती इस तरह आपना खोया हुआ अधिकार फिर प्राप्त करता है कटेन परिश्रम करने से ही मान उपैल द्वलत मान मर्यादा आधि प्राप्त होती है यह संदेश विध्यारतिय को देने है तू प्रेम-चंजी की इस कहानी को का चयन किया गया है प्यारे विध्यारतियों, किताब में जितने भी इस कहानी के पांच भाग हैं, उसे अच्छे से पढ़कर समझ कर रखिए और अगले क्लास में हम इस कहानी का question answers प्रश्णोतर का भाग देखेंगे मैं आशा करती हूँ, आप सभी को ये कहानी समझ में आई होगी तो आज के लिए बस इतना ही धन्यवाद